नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। रेडी हो जाइए जनसत्ता न्यूज़पेपर से संपादकीय पाठ लिखने के लिए। महाराष्ट्र के नांदेड़ में सम्मान के नाम पर जिस तरह एक लड़की की उसके परिवार वालों ने हत्या कर दी, उसने एक बार फिर यह सवाल पैदा किया है कि इस तरह की शर्मनाक सामाजिक जड़ताओं के कायम रहते किसी भी समाज को कैसे विकासमान और आधुनिक माना जाए। आमतौर पर हर व्यक्ति अपने समाज और उसकी परंपराओं को इसलिए महान बनाता है कि उसका मूल संदेश प्रेम है, लेकिन इसी समाज में ऐसी खबरें आए दिन आती रहती हैं जिसमें अगर कोई युवक या युवती प्रेम संबंध में होते हैं तो वे खुद अपने परिवारों तक के लिए न केवल नफरत के पात्र बन जाते हैं, बल्कि कई बार उनकी हत्या भी कर दी जाती है। नांदेड़ की लड़की थोड़े दिनों में डॉक्टर बनने वाली थी, लेकिन उसके माता-पिता, चचेरे भाई और मामा ने बेहद क्रूरता से करंट लगाकर उसकी हत्या कर दी और शव को जलाकर राख नाले में बहा दी। कारण बस यह था कि लड़की एक युवक से प्रेम करती थी। इस प्रेम को उसके अपने ही परिवार वालों ने अपने सम्मान पर चोट माना और इस कदर क्रूर हो गए। यह कैसी परंपरा है जो युवक युवती के बीच प्रेम के बदले उनके अपने परिवार से लेकर समाज तक के भीतर नफरत पैदा कर देती है। इस तरह का प्रेम परिस्थितियों के प्रवाह में उपजी सहज मानवीय भावनाएं होती हैं और प्राकृतिक होने के नाते उसका सम्मान किया जाना चाहिए, मगर इसके उलट इस तरह के पिछड़े और अमानवीय सामाजिक मूल्य आज भी पाए जाते हैं।
जिनमें कोई लड़की किसी लड़के से प्रेम करती है तो उसका परिवार और समाज उसे अपने सम्मान के खिलाफ मान लेता है। प्रेम किसी भी तरह के सम्मान के विरुद्ध नहीं होता, बल्कि ऐसा मानने वाले लोगों की चेतना पारंपरिक सामंती और जड़ मूल्यों से संचालित होती रहती है। यह विकृति भारत के हर हिस्से में पाई जाती है, जिसमें कितनी ही लड़कियों और कई बार उनके प्रेमी की भी हत्या कर दी जाती है। दरअसल इस तरह की धारणाओं के मूल में स्त्रियों के जीवन और अस्तित्व पर पितृसत्ता का कब्जा मुख्य वजह होती है, जो सामाजिक मूल्यों के रूप में लोगों के मानस पर थोपी जाती है। ऐसे पितृसत्तात्मक और सामंती मूल्यों के बीच पला <clears throat> सॉरी पला बढ़ा कोई भी व्यक्ति अपनी बेटियों को यह अधिकार नहीं देना चाहता कि वे अपने जीवन साथी का चुनाव खुद कर सकें। अगर किन्हीं परिस्थितियों में ऐसा होता है तो परिवार इसे अपने झूठे सम्मान पर चोट मानता है और कई बार इसकी प्रतिक्रिया बेहद संवेदनहीन और क्रूर हो जाता है, जबकि न केवल व्यक्ति के रूप में कोई बालिग और परिपक्व समझ वाली लड़की अपने जीवन के बारे में फैसला लेने की सलाहियत रख सकती है, बल्कि देश के संविधान से भी उन्हें इसका अधिकार मिला हुआ है। अगर उसके परिवार और समाज को कुछ ठीक नहीं लगता तो वह सिर्फ़ उचित सलाह दे सकता है, मगर विडंबना है कि लड़की को एक व्यक्ति मानने के बजाय उसे वस्तु या संपत्ति मानने की प्रवृत्ति न समाज में न केवल सामंती दुराग्रह पैदा किया है, बल्कि इसके शिकार लोग बेटी या फिर उसके साथी की हत्या जैसे बर्बर अपराध करने तक चले जाते हैं। यह ध्यान रखने की ज़रूरत है कि झूठी इज़्ज़त के नाम पर हत्या कर देने की मानसिकता को किसी भी पैमाने से सभ्य और आधुनिक चेतना वाले समाज की पहचान नहीं माना जा सकता।
उम्मीद करता हूँ इस डिक्टेशन में कुछ दो चार वर्ड्स को छोड़ के बाकी सारे वर्ड्स आपके काफ़ी फ्रेंडली रहे होंगे। जो Ramdhari गुप्ता खंड एक और दो की जो बुक्स हैं उनसे ही ज़्यादातर मैटर वर्ड्स हैं इसमें, ठीक, कुछ एक आध वर्ड्स को छोड़ के। तो आप इसको बहुत कंफर्टेबल तरीके से लिख चुके होंगे। जो लोग नहीं लिख पाए हैं वो परेशान ना हो, रिपीट करें, दो बार कर लें, ठीक। इसके अलावा डिक्टेशन बड़ी लगती है तो दो भागों में लिखें, तीन भागों में लिखें और रिपीट करें बार बार, यदि आप पढ़ने में दिक्कत कर रहे हैं तो, ठीक। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें डेली डिक्टेशन पाने के लिए, ठीक। इसके अलावा वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप लाइक बटन दबा सकते हैं, साथ ही साथ कमेंट में ज़रूर कुछ ना कुछ लिख सकते हैं। कोई सुझाव है तो भी वेलकम है आपका। That's all, thank you.